हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय हिंदी कक्षा पहली शीतकालीन अवकाश का गृह कार्य। तो बच्चों, जैसे कि दिनांक एक जनवरी और पाँच जनवरी का गृह कार्य हमने हल कर लिया था, आज हम सभी हल करेंगे हमारे दिनांक 10 जनवरी 2022 का गृह कार्य। पहला प्रश्न है बच्चों, नीचे दिए गए चित्र ध्यान से देखेंगे और इनमें से जिस जिस वाहन पर आप सफ़र कर चुके हैं उन पर सही का निशान लगाएँ और उनके नाम जिस जिस अक्षर से शुरू होते हैं वह अक्षर लिखिए। तो देखिए बच्चों, आपको बोला गया है कि आप किस किस वाहन में बैठ चुके हैं उन पे आपको क्या करना है, सही का निशान लगाना है। तो देखिए बच्चों, बस बस में आप बैठ चुके होंगे, ठीक है। इसका पहला अक्षर क्या है? ब, ठीक है। दूसरा क्या है? स्कूटर। स्कूटर पे भी आप सभी बैठ चुके होंगे। ये है बच्चों हमारा रिक्शा, रिक्शे में भी सभी बैठ चुके होंगे। बच्चा ये क्या है हमारा? घोड़ा तांगा। तो बच्चों घोड़े तांगे में सभी नहीं बैठे होंगे, जो बैठा है वो सही का निशान लगाएगा, जो नहीं बैठा है वो गलत का निशान लगाएगा। बच्चों ये क्या है हमारा? ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा में भी सभी बैठ चुके होंगे तो यहाँ भी सही का निशान लगाएंगे। बच्चों ये है हमारी साइकिल, साइकिल पे भी सभी बैठे होंगे तो इस पे भी सही का निशान लगाएंगे। और बच्चों ये है हवाई जहाज़। तो बच्चों हवाई जहाज़ में भी सभी नहीं बैठे होंगे, तो बच्चों जो बैठा है वो लगाएगा सही का निशान और जो नहीं बैठा है वो लगाएगा गलत का निशान। और इसका पहला अक्षर है है। अगला प्रश्न दो है बच्चों, नीचे लिखे गए रंगों वाली दो दो फल या सब्जी के नाम लिखिए। अब बच्चों हमें दो दो फल या सब्जी के नाम लिखने हैं, रंग हमें बताए गए हैं, जैसे भूरा, भूरे रंग के क्या होते हैं? आलू और चीकू। हरा, हरा रंग का क्या होता है बच्चों? अंगूर और मिर्च। पीला, पीला रंग का क्या होता है बच्चों? पपीता।
पपीता और आम। सफ़ेद रंग की मूली और फूल गोभी और लाल रंग की टमाटर और गाजर। अगला है बच्चों दिनांक तेरह जनवरी दो हज़ार बाईस का गृह कार्य। तो पहला प्रश्न है बच्चों, नीचे लिखी गई वस्तुओं के नाम पढ़ो और जो वस्तुएँ तैरेंगी उन पर गोला लगाइए, ये आप घर पे करके देखेंगे। तो देखिए बच्चों, पानी के अंदर आप इन वस्तुओं को डालेंगे और आप देखेंगे कि कौन-कौन सी वस्तु तैरेगी। पत्थर, रुई, कागज़। तो बच्चों कागज़ तैरेगा। चौक, कील और पेड़ का पत्ता। तो बच्चों पेड़ का पत्ता भी तैरेगा, ठीक है, और बाकी सभी चीज़ें पानी में डूब जाएंगी। अगला प्रश्न दो, दिए गए शब्दों में से उल्टे शब्द ढूंढकर सामने लिखिए। बच्चों उल्टे शब्द हमें यहाँ ढूंढकर लिखने हैं। बड़ी, बड़ी का होगा बच्चों छोटी, नीचे, नीचे का होगा ऊपर, पक्की, पक्की का होगा कच्ची, मोटी, मोटी का होगा पतली, हल्की, हल्की का होगा बच्चों भारी। इस तरह से आप सभी को यहाँ लिखना है। अगला प्रश्न है बच्चों, नीचे दिए गए शब्दों को पढ़ो और जिस वस्तु को हम कैंची से नहीं काटें, काटते उस पर कांटे का निशान लगाइए। तो बच्चों ऐसी कौन-कौन सी वस्तु है जिन्हें हम कैंची से नहीं काटते? कपड़ा, कपड़े को काटते हैं। आम, आम को नहीं काटते। सेब नहीं काटते, कागज़ काटते हैं, रस्सी काटते हैं, मटर, मटर को हम नहीं काटते। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक बच्चों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।